Friends, a very good morning to all of you and I welcome you on our study channel Utkrisht Academy Ayodhya. Current affair section on Utkrisht Academy Ayodhya में 26 जुलाई से बनने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आज हम डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि हाल ही में विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव पूर्व के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं रीवा गांगुली दास, रुद्रेंद्र टंडन, विक्रम दुरईसामी या हर्षवर्धन श्रृंगला। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि रीवा गांगुली दास। बांग्लादेश में भारत की उच्च आयुक्त रीवा गांगुली दास को सरकार द्वारा विदेश मंत्रालय में सचिव पूर्व नियुक्त किया गया है। वह विजय ठाकुर सिंह की जगह लेंगी। तो किसकी जगह लेंगी? विजय ठाकुर सिंह की जगह लेंगी, जो 30 सितंबर को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। अदर ऑप्शंस को डिस्कस करें तो अभी हाल ही में रुद्रेंद्र टंडन को नियुक्त किया गया है भारत का राजदूत, कहाँ पर? अफगानिस्तान में। विक्रम दुरईसामी को बांग्लादेश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है। बात करें हर्षवर्धन श्रृंगला की तो ये जनवरी 2020 से भारत के 33वें वर्तमान विदेश सचिव के रूप में कार्यरत भारतीय राजनयिक हैं, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में अमला शंकर का निधन हुआ, वह किस क्षेत्र से संबंधित हैं? ऑप्शंस हैं नृत्य, गायन, अभिनय या लेखन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि नृत्य। प्रख्यात नर्तक व कोरियोग्राफर अमला शंकर का कोलकाता में निधन हो गया। वह प्रसिद्ध नृत्यांगना कोरियोग्राफर उदय शंकर की पत्नी है। वह सितार वादक पंडित रवि शंकर की भाभी थी। नब्बे के दशक की शुरुआत में वे काफी सक्रिय थीं। कला के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए 2011 में पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा उन्हें बंग विभूषण से सम्मानित किया गया था। तो उन्हें 2011 में कला के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए बंगाल सरकार द्वारा बंगा विभूषण से भी सम्मानित किया गया था। तो याद रखिएगा कि हाल ही में अमला शंकर का निधन हुआ, वह किस क्षेत्र से संबंधित थी? तो वह नृत्य से संबंधित थी। वह प्रख्यात नर्तक व कोरियोग्राफर थी जिनका हाल ही में कोलकाता में निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता को किस बैंक का एमडी व सीईओ बनाया गया है? ऑप्शंस हैं IOB, Karur Vysya bank, Federal Bank या एसबीआई। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि आईओबी। हाल ही में इंडियन ओवरसीज बैंक का एमडी एंड सीईओ बनाया गया है पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता को। उनकी नियुक्ति 31 दिसंबर 2022, जो उनकी सेवानिवृत्ति की आयु या अन्य आदेशों के आने तक जो भी पहले है तब तक के लिए होगी। वह वर्तमान में एसबीआई के उप प्रबंध निदेशक हैं। वह पहले एसबीआई के कोलकाता सर्कल में मुख्य महाप्रबंधक थे।
अदर ऑप्शंस को डिस्कस करें तो अभी हाल ही में करूर वैश्य बैंक का एमडी व सीईओ बनाया गया है रमेश बाबू को। फेडरल बैंक का एमडी व सीईओ बनाया गया है श्याम श्रीनिवासन को। तो ये याद रखिएगा, ये भी अभी हाल ही में अपॉइंटमेंट्स हुई हैं। करूर वैश्य बैंक का एमडी व सीईओ बनाया गया है रमेश बाबू को व फेडरल बैंक का एमडी व सीईओ बनाया गया है श्याम श्रीनिवासन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में BRICS chamber of commerce and industry का मानद सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? BRICS chamber of commerce and industry का, तो इसका ऑप्शंस देख लेते हैं पहले, पराग चिटनिस, पीसी कांडपाल, सुमित देव या साहिल सेठ। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि साहिल सेठ। हाल ही में साहिल सेठ को बनाया गया है BRICS chamber of commerce and industry का मानद सलाहकार। किसे बनाया गया है? साहिल सेठ को। उन्हें 2020 से 2023 की अवधि के लिए युवा नेताओं की संचालन समिति का मानद सलाहकार नियुक्त किया गया है। वह वर्तमान में मुंबई सीमा शुल्क में उपायुक्त के पद पर कार्यरत हैं। बात करें ब्रिक्स सीसीआई की, ये ब्रिक्स है, ब्रिक्स सीसीआई की बात करें तो यह एक मूल संगठन है जो ब्रिक्स राष्ट्रों में वाणिज्य व उद्योग को प्रोत्साहित करता है और सभी विभिन्न क्षेत्रों के युवा उद्यमियों के एमएसएमई वर्ग के लिए एक सक्षम समर्थन प्रणाली तैयार करता है। मानद सलाहकार समिति का प्रमुख उद्देश्य ब्रिक्स देशों में खुद को व्यवस्थित करना है। ये देश तीन साल की अवधि के लिए समिति की अध्यक्षता करेंगे। तो ये याद रखिए रखिएगा कि BRICS chamber of commerce and industry का मानद सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है, इनका नाम है साहिल देव। ब्रिक्स की बात करें तो ब्रिक्स के सदस्य देशों का नाम है ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना व साउथ अफ्रीका। ये ब्रिक्स देशों के सदस्य राष्ट्रों का नाम है और अभी BRICS chamber of commerce and industry का मानद सलाहकार साहिल सेठ को नियुक्त किया गया है। अदर ऑप्शंस को डिस्कस करें तो पराग चिटनिस, पराग चिटनिस को भी हाल ही में N I F A, N I F A यानी राष्ट्रीय खाद्य व कृषि संगठन, राष्ट्रीय खाद्य व कृषि संस्थान का कार्यवाहक निदेशक नियुक्त किया गया है। तो ये याद रखिएगा कि पराग चिटनिस को क्या नियुक्त किया गया है, तो एन I F A का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है। पीसी कांडपाल, जिनका पूरा नाम है प्रकाश चंद्र कांडपाल, इन्हें बनाया गया है एसबीआई जनरल इंश्योरेंस का एमडी व सीईओ बनाया गया है। तो ये याद रखिएगा कि पीसी कांडपाल को एसबीआई जनरल इंश्योरेंस का एमडी व सीईओ बनाया गया है। सुमित देव की बात करें तो सुमित देव, इन्हें बनाया गया है एनएमडीसी। एनएमडीसी की फुल फॉर्म होती है नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, इसका इन्हें एम सीएमडी बनाया गया है, यानी चीफ एंड मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है। तो ये याद रखिएगा कि एनएमडीसी का अध्यक्ष व प्रबंध निदेशक सुमित देव को नियुक्त किया गया है और साहिल सेठ को क्या बनाया गया है, BRICS chamber of commerce and industry का मानद सलाहकार नियुक्त किया गया है।
अगला क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी आईएसए पर हस्ताक्षर करने वाला देश कौन बना है? ऑप्शंस हैं ग्वाटेमाला, निकारागुआ, पनामा या कोस्टारिका। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकेंड यानी कि निकारागुआ। हाल ही में मध्य अमेरिकी देश निकारागुआ गणराज्य आईएसए फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला सत्तासीवां देश बन गया है। तो ये कौन से नंबर का देश बन गया है? ये सत्तासीवें नंबर का देश बन गया है। समझौते पर हस्ताक्षर संयुक्त राष्ट्र में निकारागुआ के स्थायी प्रतिनिधि जैमे हमीदा कैस्टेलो द्वारा न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र के लिए भारत के स्थायी मिशन पर किए गए थे। बात करें आईएसए की, यानी अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, इंटरनेशनल सोलर अलायंस की बात करें तो इसका आगाज हुआ था नवंबर 2015 में पेरिस में हुए संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व फ्रांस के पूर्व राष्ट्रपति हॉलैंड के द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था। यह पेरिस जलवायु समझौते के कार्यान्वयन के लिए एक प्रमुख वैश्विक पहल है, जिसमें सौर ऊर्जा इकाइयों को तेजी से संस्थापित करने की बात कही गई है। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस ये कब आया सामने? तो ये आया था नवंबर 2015 में पेरिस में हुए यूएन जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में। और अभी हाल ही में आईएसए पर हस्ताक्षर करने वाला देश बन गया है निकारागुआ। और ये कौन से नंबर का देश बन गया है? तो ये बन गया है सत्तासीवें नंबर का देश। तो ये याद रखिएगा। निकारागुआ की राजधानी है मैनागुआ और निकारागुआ के राष्ट्रपति हैं Daniel Ortega. Daniel Ortega. Next question है हमारा, हाल ही में किस देश ने 2020 में मंगल ग्रह पर अपना पहला स्वतंत्र प्रोब लॉन्च किया है? ऑप्शंस हैं चीन, अमेरिका, जर्मनी या फ्रांस। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि चीन। हाल ही में चीन 2020 में मंगल ग्रह पर अपना पहला स्वतंत्र प्रोब लॉन्च करने वाला देश बन गया है। चीन ने हाल ही में स्वतंत्र रूप से अपने पहले मंगल मिशन टियानवेन वन को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। तो इस मिशन का नाम क्या है जिसे सफलतापूर्वक चीन ने लॉन्च किया है? तो इसका नाम है टियानवेन वन। दक्षिण चीन के हैनान प्रांत स्थित वेइशांग स्पेस लॉन्च सेंटर से चीन के सबसे बड़े लॉन्च व्हीकल, जिसका नाम है लॉन्ग मार्च फाइव रॉकेट के जरिए इस फाइव टन वजनी अंतरिक्ष यान को लॉन्च किया गया। तो इसका वजन है पाँच टन। इससे पहले चीन ने 2011 में रूसी रॉकेट के जरिए मंगल ग्रह के लिए एक डेटिन ऑर्बिटर लॉन्च किया था, लेकिन तकनीकी खराबी के कारण वह मिशन फेल हो गया था। तो अभी हाल ही में 2020 में मंगल ग्रह पर टियानवेन नामक अपना पहला स्वतंत्र प्रोब लॉन्च किया है चीन ने। टियानवेन, जिसके नाम का अर्थ है क्वेश्चंस टू हेवन, अर्थात स्वर्ग से सवाल। तो इस टियानवेन का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है क्वेश्चंस टू हेवन, यानी कि स्वर्ग से सवाल।
एक संयुक्त ऑर्बिटर, लैंडर व रोवर है जिसका उद्देश्य मंगल के वातावरण का पता लगाना व जीवन संकेतों की खोज करना है। यह अंतरिक्षयान सात महीने तक यात्रा के बाद पहुंचेगा। तो ये याद रखिएगा टियानवेन वन ये पहला स्वतंत्र प्रोब है चाइना का जिसे चाइना ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में वानिकी में उत्कृष्ट अनुसंधान के लिए नेशनल अवार्ड फॉर एक्सीलेंस से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस हैं कन्नन वारियर, के सिवान, मोरिसाना कॉमेट या मारियाना वर्दिनोइनिस। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि कन्नन वारियर। अभी हाल ही में institute of forest genetics and degrading Coimbatore में पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक को नेशनल अवार्ड फॉर एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया है। कन्नन वारियर ने कई व्यक्तिगत दौरे किए व अलप्पुझा में वारियर ने 1128 पवित्र पेड़ों की कल्पना की है। उन्हें वानिकी में उत्कृष्ट अनुसंधान के लिए सम्मानित किया गया है, जिसमें केरल के अलप्पुझा जिले में लुप्त प्राय पवित्र पेड़ों का संरक्षण भी शामिल है। तो ये याद रखिएगा कि उत्कृष्ट अनुसंधान के लिए नेशनल अवार्ड फॉर एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया है कन्नन वारियर को, जो कि व्यक्तिगत तौर पर पवित्र पेड़ों की रक्षा के लिए जाने जाते हैं और खासकर यह केरल के अलप्पुझा जिले में लुप्त प्राय पवित्र पेड़ों के संरक्षण के लिए जाने जाते हैं। अदर ऑप्शंस को डिस्कस करें तो के सिवान, जिनका पूरा नाम है डॉक्टर कैलाश वादुसिवान और ये इसरो के चीफ हैं। इन्हें अभी हाल ही में इंटरनेशनल एकेडमी ऑफ एस्ट्रोनॉटिक्स के 2020 वॉन कर्मन पुरस्कार के प्राप्तकर्ता के रूप में नामित किया गया है और यह पुरस्कार मार्च 2021 में पेरिस में प्रदान किए जाएंगे। तो 2020 वॉन कर्मन पुरस्कार के विजेता हैं के सिवान। अदर ऑप्शंस को डिस्कस करें तो ये हैं मोरिसाना कॉमेट और मारियाना वर्दिनोइनिस। इन्होंने हाल ही में अभी जीता है नेशनल मंडेला पुरस्कार 2020 संयुक्त रूप से। तो ये ये याद रखिएगा कि मेरीसाना कामेट और मारियाना वर्दिनाइनिस ये दोनों विजेता हैं नेल्सन मंडेला दिवस 2020 के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में Tata A I A life limited ने किसको अपना एमडी व सीईओ बनाया है? Tata A I A life limited ने किसको अपना एमडी व सीईओ बनाया है? ऑप्शंस हैं रमेश बाबू, अश्विनी तिवारी, पीसी कांडपाल, भूषण महापात्रा या नवीन ताहिलानी। नवीन ताहिलानी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा नवीन ताहिलानी। अभी हाल ही में टाटा एआईए लाइफ लिमिटेड ने नवीन ताहिलानी को अपना एमडी व सीईओ बनाया है। वह वर्तमान सीईओ ऋषि श्रीवास्तव से पदभार ग्रहण करेंगे, जिन्हें सीईओ समूह एजेंसी वितरण एआईए समूह हांगकांग में नियुक्त किया गया है। नवीन ताहिलानी को एक्सिस बैंक ने किसे? नवीन ताहिलानी को एक्सिस बैंक ने ग्रुप एग्जीक्यूटिव बैंकिंग कॉरपोरेशन व ट्रांसफॉर्मेशन के अध्यक्ष के रूप में चुना था। 2019 तक वे हांगकांग समूह के साझेदारी वितरण के सीईओ थे। तो अभी हाल ही में टाटा एआईए लाइफ लिमिटेड ने किसको अपना एमडी व सीईओ नियुक्त किया है? नवीन ताहिलानी को। तो ये है नवीन ताहिलानी, जिन्हें टाटा एआईए लाइफ लिमिटेड ने अपना एमडी व सीईओ नियुक्त किया है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में टीना दाबी को किस वर्ष तक के लिए BRICS chamber of commerce and industry की संचालन के लिए मानद सलाहकार नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं 2022, 2023, 2024 या 2025। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड यानी कि 2023। आईएएस अधिकारी टीना दाबी को ब्रिक्स सीसीआई यंग लीडर्स की संचालन समिति की मानद सलाहकार बनाया गया है। नियुक्ति सत्र 2020 से 2023 तक के लिए है। वह 2016 की सिविल सेवा परीक्षा टॉपर हैं। वह वर्तमान में राजस्थान के भीलवाड़ा में एक उप विभागीय अधिकारी के रूप में तैनात हैं। तो ये याद रखिएगा कि उन्हें 2023 की अवधि के लिए BRICS chamber of commerce and industry का संचालन के लिए मानव सलाहकार नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में N G T D twenty gas turbine three D printed aircraft engine का सफलतापूर्वक परीक्षण किसने किया है? ब्राजील, रूस, चीन या भारत? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड यानी कि रूस। अभी हाल ही में रूस ने M G T D twenty gas turbine three D printed aircraft engine का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। यह उड़ान परीक्षण ततारस्तान के कजान बस विमानन केंद्र में किया गया और इसका उत्पादन 2021 से 2022 के लिए निर्धारित है। इस तकनीक से मुख्य इंजन के एलिमेंट्स के उत्पादन में लगने वाला समय लगभग 20 गुना कम हो जाएगा व उत्पादन की लागत में भी दो गुना से अधिक की कमी आएगी। तो ये याद रखिएगा कि M G T D twenty gas turbine three D printed aircraft engine का सफलतापूर्वक परीक्षण करने वाला देश कौन बन गया है? तो ये बन गया है रूस। रूस की बात करें तो रूस की राजधानी है मॉस्को, राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन और अभी हाल ही में रूस का प्रधानमंत्री बनाया गया है मिखाइल मिशुस्टीन को। तो ये याद रखिएगा। हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे ये है कि डीआरडीओ ने कोविड नाइन्टीन परीक्षण सुविधा कहाँ स्थापित की है? ऑप्शंस हैं लेह, अहमदाबाद, पुणे या भोपाल। तो इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा। चलते हैं कल के क्वेश्चंस पे।
कल का क्वेश्चन था कि विक्टर चिचिकोव का हाल ही में निधन हुआ, उनका संबंध किस देश से है? ऑप्शंस हैं रूस, जर्मनी, फ्रांस या स्वीडन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, यानी कि रूस। हाल ही में विक्टर चिचिकोव का निधन हुआ, इनका संबंध रूस से है। 1980 के मास्को समर ओलंपिक के शुभंकर भूरे भालू मीशा के निर्माता विक्टर चिचिकोव का हाल ही में निधन हो गया और इनका संबंध रूस से है। इनकी ड्राइंग्स का यूज अभी भी पत्रिकाओं में किया जाता है और पहले भी किया गया था। तो ये याद रखिएगा कि ये 1980 के मास्को समर ओलंपिक के शुभंकर मीशा भालू के निर्माता हैं और इनका संबंध है रूस से। तो आज आज के लिए बस इतना ही। आज का वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप हमारे एकेडमी के उत्कृष्ट ऐप से भी जुड़ सकते हैं। ऐप से जुड़ने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, आप उसे फॉलो करके ऐप को Install करके वहाँ Register करके खुद को उत्कृष्ट ऐप से जोड़ सकते हैं। कल मिलेंगे कुछ नए करंट पॉइंट के साथ, तब तक के लिए have a nice day, bye bye.